Welcome to Inspire Physics Classes friends. दोस्तों हम हमारी chapter wise important MCQ की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Surface Tension के टॉप 100 MCQ। यानी दोस्तों Surface Tension के जितने भी प्रीवियस एग्जामों में पूछे हुए क्वेश्चन है उन सभी को दोस्तों अपन कलेक्ट करके आपके सामने लेकर के आ गया हूं। दोस्तों हमारे जो Surface Tension के सभी क्वेश्चन हैं वो बहुत ही अच्छे अच्छे हैं। ये सभी आपकी पहले वाले एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और अपकमिंग एग्जाम की दृष्टि से भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आप इन हर एक क्वेश्चन को हल कर लेते हैं तो ये क्वेश्चन दोस्तों आपकी एग्जाम में ज़रूर हेल्प करेंगे। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं हमारे इस वीडियो की और देखते हैं Surface Tension का पहला क्वेश्चन है। इस वीडियो के पहले क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है कि क्रांतिक ताप पर द्रव का पृष्ठ तनाव होता है। दोस्तों पहले क्वेश्चन में आपको क्या पूछा गया है कि दोस्तों हमारा जो क्रिटिकल टेम्परेचर होता है उस पर बतानी है कि Surface Tension कितनी होती है। दोस्तों शून्य होती है, अनंत होती है, शून्य और अनंत के मध्य होती है या ज्ञात नहीं किया जा सकता। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। याद रखना दोस्तों यदि आप लोग को क्रिटिकल टेम्परेचर पर यदि Surface Tension का मान पूछा जाए तो दोस्तों होता है जीरो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों ये क्यों होता है तो दोस्तों याद रखना क्योंकि क्रिटिकल टेम्परेचर है दोस्तों जो हमारा क्रांतिक ताप होता है उस पर दोस्तों हमारा कोई भी पदार्थ है उसके अणुओं के दोस्तों जो मध्य जो अंतराणविक बल लगता है या सहसंजक बल लगता है उसका मान दोस्तों हमारा शून्य हो जाता है, यानी वो नगण्य हो जाता है। इसी के कारण दोस्तों क्रांतिक ताप पर जो पृष्ठ तनाव होता है उसका मान भी शून्य हो जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। तो अब देखते हैं आपके लिए सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि वर्षा की बूंदें गोलाकार होती हैं, इसका कारण हुआ यानी दोस्तों आपको बताने की जो हमारी रेन ड्रॉप होती हैं दोस्तों वह गोलाकार होती हैं, यानी कि एक स्फेरिकल शेप में होती हैं। तो आपको इसका रीज़न बताना है क्या होती है, यानी किसके कारण होती हैं। डेंसिटी ऑफ लिक्विड यानी जल के घनत्व के कारण, पृष्ठ तनाव के कारण, वायुमंडलीय दाब के कारण या गुरुत्वाकर्षण के कारण। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी पृष्ठ तनाव के कारण। दोस्तों याद रखना जो वर्षा की बूंद गोलाकार होती हैं यानी स्फेरिकल शेप में होती हैं वो होती हैं Surface Tension के कारण यानी पृष्ठ तनाव के कारण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। अब देखते हैं आपके लिए थर्ड क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि पृष्ठ तनाव का कारण है अणुओं के बीच घर्षण बल, अणुओं के बीच सहसंजक बल, अणुओं के बीच आसंजक बल या अणुओं के बीच गुरुत्वाकर्षण बल। दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको क्या पूछा गया है कि जो हमारा Surface Tension होता है दोस्तों वह कौन से बल के कारण उत्पन्न होता है ये आपको बताना है। दोस्तों आपको पहले पता होना चाहिए सहसंजक बल और असंजक बल क्या होते हैं। दोस्तों ये मान लेते हैं हमारे कोई भी दो मेटल्स यानी दो पदार्थ हैं, तो दोस्तों इस पदार्थ के दो अणुओं के मध्य जो आकर्षण बल लगता है दोस्तों उसको बोलेंगे सहसंजक बल। यानी एक ही पदार्थ के दो अणु के मध्य जो आकर्षण बल लगता है उसे अपन क्या बोलते हैं, सहसंजक बल। और दोस्तों अलग अलग यानी कि दोस्तों एक अणु इस पदार्थ का हो, एक अणु इस पदार्थ का, यदि इन दोनों पदार्थों के मध्य दोस्तों जो आकर्षण बोलते हैं उसको बोलते हैं अपन आसंजक बल, यानी अलग अलग पदार्थ के अणुओं के लिए जो आकर्षण यानी आकर्षण बल होता है दोस्तों उसे बोलते हैं आसंजक बल। तो दोस्तों हमारा जो पृष्ठ तनाव होता है वो होता है अणुओं के बीच सहसंजक बल के कारण। यानी दोस्तों हमारा कोई पदार्थ है इसी के यानी दोस्तों दो अणु के मध्य जो आकर्षण बल लगेगा उसी के कारण दोस्तों हमारा क्या होता है पृष्ठ तनाव उत्पन्न होता है, जिससे कि क्या होता है कि दोस्तों हर यानी अणु के मध्य हमारा आकर्षण बल पाया जाता है, जिससे कि हमारा कोई भी दोस्तों जल की बूंद या कोई भी पदार्थ है वो यानी लिक्विड है तो दोस्तों अणु के आकर्षण बल के कारण यह अपना दोस्तों जो पृष्ठीय क्षेत्रफल है उसको कम करना चाहेगी यानी न्यूनतम करना चाहेगी, जिसके कारण क्या होता है कि दोस्तों इस पृष्ठ पर एक झिल्ली यानी प्रत्यास्थ झिल्ली बन जाती है, उसी के यानी दोस्तों बनती है यानी पृष्ठ तनाव के कारण। तो दोस्तों आपको पता होगा कि जो पृष्ठ तनाव कैसे होता है, तो दोस्तों वो हमारा किसके कारण होता है, अणुओं के बीच सहसंजक बल के कारण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथे क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि कपड़ों को साफ करने में साबुन सहायक होता है क्योंकि। दोस्तों आपको बताना कि अपन यानी जब कपड़े को धोते हैं तो दोस्तों पानी के अंदर अपन साबुन मिलाते हैं, जिससे कि दोस्तों हमारे जो कपड़े होते हैं वो आसानी से धुल जाते हैं। और दोस्तों वह किस कारण धुलते हैं वो आपको बताना है कि साबुन के रसायन रसायनों में परिवर्तन हो जाता है, या यह विलयन का पृष्ठ तनाव बढ़ा देता है, या वह धूल को अवशोषित कर लेता है, यह विलयन का पृष्ठ तनाव कम कर देता है। दोस्तों इसका जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। दोस्तों याद रखना जब भी अपने जल के अंदर साबुन मिलाते हैं या दोस्तों कोई भी अघुलनशील पदार्थ मिला देते हैं, जिससे क्या होता है कि दोस्तों हमारा जो लिक्विड होता है या जल होता है उसका पृष्ठ तनाव यानी दोस्तों Surface Tension डिक्रीज हो जाता है, और पृष्ठ तनाव कम होने के कारण दोस्तों यह कपड़ों की धुलाई आसानी से यानी कर देता है। तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। यानी यदि अपन जल के अंदर साबुन को मिलाएंगे तो यह विलयन का पृष्ठ तनाव कम कर देगा, जिससे कि कपड़े को धोने में हमारी क्या होगी सहायता सहायक होगा। तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है। दोस्तों ये क्वेश्चन है वो आपकी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों इसी लेवल के जो क्वेश्चन होते हैं वो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आपको हर एक क्वेश्चन करना है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज़रूर हेल्प करेंगे। तो शुरुआत देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। छठवां क्वेश्चन में दोस्तों कौन सा क्वेश्चन है एक बार फिर से देख लेता हूँ। दोस्तों फाइव क्वेश्चन है, इसमें क्या दिया हुआ है कि जब किसी द्रव की बूंद पर कोई बाह्य बल न लग रहा हो तो उसका आकार निर्धारित किया जाता है। दोस्तों आपको क्या बताना है कि कोई हमारी द्रव की बूंद है, इस पर दोस्तों कोई भी एक्सटर्नल फोर्स हमारा कार्य नहीं कर रहा है, यानी दोस्तों कोई भी बाह्य बल नहीं लग रहा है, तो आपको बतानी है कि इस द्रव की जो आकृति निर्धारित होती है दोस्तों वो कौन से बल के कारण होती है, यानी किसके द्वारा निर्धारित होती है, द्रव के पृष्ठ तनाव द्वारा या इसके घनत्व द्वारा या श्यानता द्वारा या केवल वायु के ताप द्वारा। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। यानी दोस्तों हमारा कोई भी द्रव है इस पर कोई भी बाह्य बल नहीं लग रहा है, दोस्तों इसकी जो आकृति निर्धारित होती है वो होती है पृष्ठ तनाव के कारण, क्योंकि दोस्तों हमारा जो अणु के मध्य आकर्षण बल लगता है, जिसके कारण की सतह पर पृष्ठ तनाव उत्पन्न हो जाता है। और यह है क्या करता है कि इसका जो क्षेत्रफल होता है, बाहरी क्षेत्रफल है दोस्तों, इसको कम न्यूनतम रखना चाहेगा तो न्यूनतम रखना चाहेगा तो दोस्तों यह गोलाकार आकार धारण कर लेता है। तो याद रखना, जब भी किसी द्रव की बूंद पर कोई बाह्य बल न लग रहा हो तो उसका जो आकार निर्धारित किया जाता है वो किया जाता है द्रव के पृष्ठ तनाव द्वारा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। अब देखते हैं आपके लिए छठवां क्वेश्चन है। सिक्स्थ क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि तेल तेल लगे कांच को पानी गीला नहीं कर सकता क्योंकि, दोस्तों आपको बताना कि कोई हमारा कांच है, यदि इसके ऊपर दोस्तों तेल लगा है तो इसको पानी गीला नहीं कर पाता। दोस्तों वह क्यों नहीं करता वो आपको बताना, आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो दोस्तों याद रखना, आपको एग्जाम में ऐसा इस टाइप का जो क्वेश्चन है वो बहुत बार पूछा जाता है। यानी दोस्तों आपके पास कोई सतह दी हुई है और कोई लिक्विड दिया हुआ है, यह इस लिक्विड को यानी इस यह जो लिक्विड है इस सरफेस को गीला करेगा या नहीं करेगा। दोस्तों यह किस बात पर निर्भर करेगा वो आपको मैं बता देता हूँ। यदि दोस्तों हमारा जो इस द्रव का जो अणु के मध्य जो सहसंयोजक बल लगता है या अपन बोलते हैं इस लिक्विड के लिए जो सहसंयोजक बल का मान होता है दोस्तों, यदि वह इन दोनों के मध्य दोस्तों जो आसंजक बल होता है उससे अधिक होगा तो दोस्तों यह इससे गिला नहीं करेगा। यदि दोस्तों हमारे इन दोनों के मध्य आसंजक बल है उसका मान अधिक होगा तो दोस्तों यानी कि यदि आसंजक बल है यानी कि दोस्तों इसके अणु इसको अट्रैक्ट करेंगे तो दोस्तों यह इसको गिला कर देगा। तो दोस्तों याद रखना, यदि लिक्विड का जो सहसंजक बल होता है वो इन दोनों के मध्य लगने वाले आसंजक बल से अधिक होता है तो यह इसको गिला नहीं करता। और यदि दोस्तों इनके मध्य जो सहसंजक बल होता है उसका मान कम होता है इसके आसंजक बल से तो दोस्तों यही इसको गिला कर देगा। दोस्तों इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है कि दोस्तों हमारे जो जो पानी की बूंद है वो है यानी दोस्तों इस पर तेल लगा देते हैं तो इसको गिला नहीं कर रही। तो इसका मतलब क्या है कि दोस्तों जो पानी का सहसंजक बल है उसका मान पानी एवं दोस्तों इसके ऊपर जो तेल है उसके मध्य जो आसंजक बल है उससे अधिक है। यानी दोस्तों यहाँ आसंजक बल का मान कम है और यहाँ पर सहसंजक बल का मान अधिक होगा तो यह इसको गिला नहीं करेगा। और यह हमें यही दिया हुआ है कि पानी गीला नहीं करता है तो यानी कि दोस्तों सहसंजक बल का मान अधिक हो जाएगा तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। यानी पानी का जो सहसंजक बल है वो पानी और तेल के अणु के मध्य आसंजक बल से अधिक है। यानी कि दोस्तों इन दोनों के मध्य जो आसंजक बल लग रहा है उसके मान से पानी का सहसंजक बल है वो अधिक है, इसी कारण इसको गिला नहीं करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। अब देखते हैं आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। सातवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि जल की सतह पर एक सुई या पिन तैरती है, इसका कारण है। दोस्तों आपको बताना कि हमारी कोई जल की सतह है उस पर दोस्तों ये कोई भी सुई या पिन है वो तैरती है, इसका कारण क्या है। तो दोस्तों इसका भी कारण हो जाएगा हमारा Surface Tension. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
दोस्तों याद रखना, मैंने आपको बताया था कि Surface Tension के कारण क्या होता है कि दोस्तों कोई भी लिक्विड है उसकी सतह पर दोस्तों एक प्रत्यास्थ झिल्ली बन जाती है, क्योंकि यही अपने आयतन को सर्वाधिक यानी न्यूनतम करना चाहेगा, जिसके कारण क्या होता है कि इसकी सतह पर एक प्रत्यास्थ झिल्ली बन जाती है। और दोस्तों हमारी जो सुई या पिन होती हैं वो इतनी हल्की होती हैं कि यानी कि दोस्तों इसका जो प्रत्यास्थ झिल्ली होती है उसको नहीं यानी उसको तोड़ नहीं पाती, यानी दोस्तों इसके कारण क्या होता है कि इसकी सरफेस पर वह तैरती रह जाती हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी कि जल की सतह पर सुई या पिन का जो तैरना होता है इसका रीजन क्या होता है, पृष्ठ तनाव। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। आठवें क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि बरसाती पर मोम की परत चढ़ाने से वह वाटर प्रूफ बन जाती है, इसका कारण है। दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको क्या पूछा गया कि दोस्तों हमारा जो बरसाती कोट होता है या बरसाती होता है उस पर यदि दोस्तों मोम की परत चढ़ा देते हैं तो वह वाटर प्रूफ बन जाती है। इसका मतलब क्या है कि दोस्तों यह पानी यानी कि इसको गिला नहीं कर पाता, यानी कि दोस्तों इस पर पानी नहीं ठहर पाता, यानी वाटर प्रूफ बन जाती है। तो इसका कारण क्या है दोस्तों आपको बताना है किस कारण होता है। आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो दोस्तों इसको अच्छी तरह से पढ़ लें। दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी सहसंयोजक बल का मान अधिक हो जाता है। क्योंकि दोस्तों अपन यदि कोई भी कोट होता है या बरसाती होता है उस पर यदि मोम की परत चढ़ाते हैं तो दोस्तों अपन जानते हैं मोम का दोस्तों जो सहसंयोजक बल होता है वह पानी एवं मोम के बीच का जो असंयोजक बल होता है उससे अधिक होता है। यानी दोस्तों यदि अपन बरसाती पर यदि मोम चढ़ा देंगे तो यहाँ पर जो सहसंयोजक बल का मान है वो अधिक हो जाता है असंयोजक बल से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी बरसाती पर मोम की परत चढ़ाने से वह वाटर प्रूफ बन जाती है क्योंकि सहसंयोजक बल का मान अधिक हो जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है। नौवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि ताप के बढ़ने पर पृष्ठ तनाव। दोस्तों आपको क्या बताना है कि यदि अपन टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं तो दोस्तों कोई भी हमारा लिक्विड होता है उसका दोस्तों जो Surface Tension होता है वो किस प्रकार से चेंज होता है, बढ़ जाता है, कम हो जाता है, अपरिवर्तित होता है, पहले बढ़ता है या फिर घटता है। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी कम हो जाता है। क्योंकि दोस्तों अपन यदि टेम्परेचर को बढ़ाएंगे तो दोस्तों अणु के मध्य जो सहसंयोजक बल होता है यानी आकर्षण बल होता है उसका मान हमारा कम हो जाता है। जैसे जैसे टेम्परेचर को बढ़ाएंगे वैसे वैसे दोस्तों हमारा जो इनका मध्य अणुओं का मध्य जो फोर्स होगा वो कम होता जाएगा और वैसे वैसे हमारा Surface Tension भी कम होता जाएगा। क्योंकि दोस्तों Surface Tension होता है वो इन अणुओं के मध्य आकर्षण बल के कारण ही होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी यदि टेम्परेचर को इंक्रीज करेंगे तो दोस्तों हमारी जो Surface Tension हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। टेंथ क्वेश्चन में आपको क्या दिया हुआ है कि पानी की सतह पर तेल की बूंद डाली जाती है, इस संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको क्या बताना है, यानी दोस्तों हमारा कोई पानी की सतह है उस पर यदि तेल की बूंद डाली जाती है तो आपको बताना है कि दोस्तों तेल की बूंद होगी वह इस पर गोलाकार बनी रहेगी या दोस्तों इसके ऊपर यानी पतली परत के रूप में फैल जाएगी, या इसका कुछ भाग दोस्तों गोलाकार रह गया, यह कुछ भाग यानी परत के रूप में फैल जाएगा, या दोस्तों जो पानी यानी तेल की बूंद है वो पानी की सतह पर टेढ़े मेढ़े आकार में तैरती रहेगी। दोस्तों इसका जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी यह बूंद पानी की सतह पर पतली परत के रूप में फैल जाएगी। दोस्तों इसका रीज़न क्या है, यानी कि दोस्तों हमारा जो जल का पृष्ठ तनाव होता है दोस्तों वह तेल के पृष्ठ तनाव से अधिक होता है, यानी तेल का जो पृष्ठ तनाव होता है वो कम होता है। इसके कारण क्या होता है कि दोस्तों यह पानी के ऊपर आसानी से फैल जाएगी, यानी इसका पृष्ठ तनाव कम होता है। यदि दोस्तों अपन तेल के अंदर पानी की बूंद डालते तो दोस्तों यह हमारा गोलाकार ही बनी रहती, क्योंकि दोस्तों इसका जो पृष्ठ तनाव होता है वो तेल के पृष्ठ तनाव से कम यानी अधिक होता है, जिसके कारण क्या होता है कि दोस्तों यह तेल के ऊपर नहीं फैलती है। तो याद रखना यदि जो हमारा यदि कम पृष्ठ तनाव वाली वस्तु को अधिक पृष्ठ तनाव वाली वस्तु में डालते हैं तो दोस्तों वो उस पर फैल जाती है। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी पानी की सतह पर यदि तेल की बूंद को डाली जाती है तो इस संदर्भ में यह बूंद पानी की सतह पर पतली परत के रूप में फैल जाएगी। इसका रीज़न है कि जो तेल होता है उसका पृष्ठ तनाव पानी से कम होता है। तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेवंथ क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि कीड़े मकोड़े जल की सतह पर बिना डूबे हुए चल सकते हैं या दौड़ सकते हैं क्योंकि। दोस्तों आपको बताना है कि दोस्तों हमारा जो पानी की सतह होती है इस पर जो कीड़े मकोड़े होते हैं दोस्तों वह बिना डूबे हुए चल भी सकते हैं और भाग भी सकते हैं, दौड़ भी सकते हैं। वो किस कारण होता है? तो दोस्तों इस, इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी पृष्ठ तनाव के कारण जल की सतह पर एक प्रत्यास्थ झिल्ली बन जाती है। दोस्तों याद रखना कि अपन जानते हैं दोस्तों हमारा जो पृष्ठ तनाव के कारण क्या होता है कि दोस्तों हमारा जो पृष्ठ तनाव क्या होता है कि पृष्ठ तनाव के कारण लिक्विड अपने एरिया को यानी कि न्यूनतम करना चाहता है, यानी कि दोस्तों न्यूनतम मतलब मिनिमम करना चाहता है, जिसके कारण दोस्तों क्या होता है कि सतह पर एक प्रत्यास्थ झिल्ली बन जाती है और इसी झिल्ली के कारण दोस्तों जो कीड़े मकोड़े होते हैं वो इस पर आसानी से जोड़ सकते हैं। यानी दोस्तों इस झिल्ली के कारण क्या होता है कि इसके कारण वो है अंदर नहीं डूब सकते। तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी पृष्ठ तनाव के कारण जल की सतह पर प्रत्यास्थ झिल्ली बन जाती है, जिसके कारण इसकी सतह पर बिना डूबे हुए जो कीड़े मकोड़े होते हैं वो चल सकते हैं और दौड़ सकते हैं। अब आपके लिए बारहवां क्वेश्चन है। बारहवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि किसी एक द्रव्य की छोटी बूंद का आकार बड़ी बूंद की तुलना में अधिक गोलीय होता है क्योंकि। दोस्तों आपको बताना है एक हमारी छोटी बूंद है, एक बड़ी बूंद है। दोस्तों छोटी बूंद का जो आकार होता है वो अधिक गोलीय होता है बड़ी बूंद की तुलना में। आपको बताना है उसका रीज़न क्या है। तो दोस्तों याद रखना उसका रीज़न होता है गुरुत्वाकर्षण बल एवं दोस्तों हमारा जो पृष्ठ तनाव होता है, यानी दोस्तों छोटी बूंद के लिए जो पृष्ठ तनाव होता है उसका मान गुरुत्वाकर्षण बल से अधिक होता है। दोस्तों उसका मान क्या है कि दोस्तों यदि बड़ी बूंद होगी तो इस पर गुरुत्वाकर्षण बल का मान अधिक हो जाएगा और पृष्ठ तनाव का मान कम पड़ने के कारण दोस्तों हमारी जो बूंद होगी वो थोड़ी इस प्रकार से चपटी हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर ग्रेविटी का मान अधिक है।
लेकिन छोटी बूंद के लिए दोस्तों क्या होता है कि जो पृष्ठ तनाव का मान होता है वो जो हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स होता है उससे कम होता है, यानी छोटी बूंद के लिए गुरुत्वाकर्षण बल कम होगा, तो इसके कारण दोस्तों इस पर प्रभावी नहीं होगा और यह अधिक गोलाकार होगी। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी दोस्तों जो पृष्ठ तनाव बल होता है वो गुरुत्वीय बल से बड़ा होता है, इसी के कारण जो छोटी बूंद होती है वो बड़ी बूंद की तुलना में अधिक गोली होती है। तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों याद रखना जो बड़ी बूंद होती है उसके अंदर ग्रेविटेशनल फोर्स का मान है पृष्ठ तनाव से अधिक हो जाता है, जिसके कारण दोस्तों ये हमारे जो पृष्ठ तनाव के कारण जो बूंद होगी वो इस प्रकार से चपटी हो जाएगी, क्योंकि ग्रेविटी के कारण यह नीचे की ओर ढल जाएगी। तो यही कारण है कि दोस्तों छोटी बूंद के अंदर जो पृष्ठ तनाव बल होता है वो गुरुत्वीय बल से बड़ा होता है, इसी के कारण जो छोटी बूंद होती है वो हमारी गोलाकार पाई जाती है। तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेरहवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि एक ठंडे पानी से भरे बीकर की तली में वायु का बुलबुला है, बीकर के पानी को गर्म किया जाता है तो बुलबुले की माख बढ़ जाती है, इसका कारण हो सकता है पानी के संतृप्त वाष्प दाब में वृद्धि होती है, या बुलबुले के अंदर वायु के अणुओं का वर्ग माध्यम मूल मान बढ़ जाता है, या पृष्ठ पानी का पृष्ठ तनाव कम हो जाता है, उपरोक्त सभी। दोस्तों आपको क्या दिया हुआ कि दोस्तों हमारा कोई भी पानी है उसकी सतह के नीचे दोस्तों कोई वायु का बुलबुला है, यदि दोस्तों अपन इसको गर्म करते हैं तो हमारा जो वायु का बुलबुला है इसका आकार बढ़ जाता है। दोस्तों वह किस कारण बढ़ता है, आपको चार तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, तो दोस्तों किसके कारण बढ़ता है आपको रीजन बताना है। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, क्योंकि दोस्तों यदि अपन इसको गर्म करते हैं तो दोस्तों इसका जो पृष्ठ तनाव होता है लिक्विड का वो भी कम हो जाता है, और पृष्ठ तनाव कम होने के कारण इस पर फोर्स कम लगेगा, यानी दोस्तों इसका आकार बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यानी बी वाला ऑप्शन भी सही है, क्योंकि दोस्तों अपन टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो अपन जानते हैं टेम्परेचर के साथ दोस्तों अणुओं का जो वर्ग माध्यम मूल मान होता है वो बढ़ जाता है। और दोस्तों इसके अणुओं का जो वेलोसिटी होगी वो बढ़ने के कारण क्या होता है, इसका माप बढ़ जाएगा, तो दोस्तों ये भी सही है। और तीसरा क्या है कि पानी में संतृप्त वाष्प दाब में वृद्धि होती है, यानी दोस्तों हमारा जो यदि टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों वाष्प दाब उत्पन्न हो जाएगा और वाष्प दाब में वृद्धि होने के कारण दोस्तों इसका आकार बढ़ जाता है। यानी दोस्तों यदि किसी लिक्विड में यदि पानी वायु के बुलबुला है, यदि अपन इसको गर्म करते हैं तो दोस्तों इसका जो आकार बढ़ जाता है उसके रीजन दोस्तों तीनों ही यानी तीनों ही यानी सम्मिलित रूप से यानी कार्य करते हैं, जिसके कारण इसका आकार बढ़ जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। अब देखते हैं आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। चौदह के क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि दाढ़ी बनाने के बुरश के बाल पानी से बाहर निकालने पर आपस में चिपक जाते हैं, इसका कारण है बालों के बीच आकर्षण बल, पृष्ठ तनाव, पानी की श्यानता या बालों के गुणधर्म। दोस्तों आपको क्या दिया हुआ कि दोस्तों हमारी कोई भी बुरश होती है, यदि दोस्तों इसको पानी में से डुबो कर निकालते हैं तो दोस्तों हमारे जो इसके बुरश के बाल होते हैं वो आपस में चिपक जाते हैं। दोस्तों वो किस कारण चिपकते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी पृष्ठ तनाव।
दोस्तों क्या होता है कि दोस्तों हम जानते हैं कि जो हमारा जल होता है दोस्तों उसका जो सहसंयोजक बल का मान होता है दोस्तों वो अधिक होता है। तो दोस्तों इस जैसे ही अपन इसको बाहर निकालेंगे तो दोस्तों यानी पानी का सहसंयोजक बल का मान अधिक होता है, यानी दोस्तों जो पानी के जो अणु वो एक दूसरे को आकर्षित करेंगे, चिपक जाएंगे, जिसके कारण दोस्तों यानी हर हमारा जो ब्रश का बाल है उस पर पानी है तो वह पानी के सहसंयोजक बल के कारण क्या होते हैं कि आपस में चिपक जाते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों सहसंयोजक बल यानी कि इसका रीजन क्या है, पृष्ठ तनाव। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी डाडी के ब्रश के बाल हैं वो पानी से बाहर निकालने पर आपस में चिपक जाते हैं, इसका कारण होता है हमारा पृष्ठ तनाव, Surface Tension. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। अब देखते हैं आपके लिए पंद्रहवां क्वेश्चन है। पंद्रहवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि भुजा एल के एक वर्गाकार फ्रेम को एक द्रव में डुबाया जाता है, बाहर निकालने पर एक फिल्म बन जाती है, तो फ्रेम पर लगने वाला बल होगा। दोस्तों आपको क्या दिया हुआ है कि दोस्तों हमारा मान लो तो ये दोस्तों हमारे पानी है, इसकी सतह पर दोस्तों एक वर्गाकार फ्रेम रखी हुई है जिसकी लंबाई भुजा की लंबाई एल है। तो आपको बताना कि यदि दोस्तों इसको पानी में डुबोकर अपन बाहर निकालते हैं तो आपको बताना कि इस फ्रेम पर दोस्तों पृष्ठ तनाव के कारण जो बल लगेगा वो कितना होता है। दोस्तों याद रखना यदि किसी द्रव के अंदर एल लंबाई के दोस्तों छड़ डुबोई जाती है तो दोस्तों इस पर पृष्ठ तनाव के कारण जो बल लगता है वो लगता है दोस्तों बल गुणा इस छड़ की लंबाई। और दोस्तों हमारी जो छड़ की लंबाई पर जो बल लगेगा वो लगेगा एफ है। लेकिन दोस्तों पृष्ठ तनाव के कारण जो बल लगेगा वो इसका दो गुना होता है। दोस्तों दो गुना क्यों होता है, क्योंकि दोस्तों बल लगता है वह यानी जो छड़ होती है दोस्तों उसके दोनों साइड में लगता है। यानी कि दोस्तों हमारी ये छड़ है, इसको यदि अपन पानी में से ऊपर उठाएंगे तो दोस्तों इस वाले यानी साइड में इस वाले साइड में दोस्तों अलग अलग फोर्स लगता है। तो इसके कारण एल भुजा वाली लंबाई पर दोस्तों जो टोटल यानी टी यानी पृष्ठ तनाव के कारण जो फोर्स लगता है वो लगता है टू इंटू टी इंटू इसकी लंबाई। दोस्तों हमें क्या दिया हुआ है कि पानी के अंदर एक एल लंबाई का जो वर्गाकार फ्रेम है वो रखा हुआ है। दोस्तों इसके अंदर एल लंबाई की कोई चार छड़ें होंगी। और दोस्तों हमें दिया हुआ है कि एक छड़ पर दोस्तों यानी जो फोर्स लगता है वो मैंने आपको बता दिया वो कितना लगता है, टू टी एल लगता है। और दोस्तों इसके अंदर कितनी छड़ें होती हैं, चार छड़ें होती हैं। तो चार छड़ों पर जो बल लगेगा वो कितना लग जाएगा, चार गुणा टू टी एल। तो इस प्रकार से दोस्तों हमारा जो टोटल बल लगेगा वो कितना हो जाएगा, आठ टी एल हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला, यानी एल भुजा की एक वर्गाकार फ्रेम को यदि द्रव में डुबाया जाता है तो बाहर निकालने पर एक फिल्म बन जाती है। तो फ्रेम पर जो बल लगेगा दोस्तों वह कितना होगा, आठ टी एल हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। अब देखते हैं आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। सोलह के क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना पृष्ठ तनाव से संबंधित नहीं है। दोस्तों आपको चार नीचे एग्जाम्पल दिए हुए हैं, उनमें से बताना कि कौन सा एग्जाम्पल ऐसा है जो पृष्ठ तनाव के कारण उत्पन्न नहीं होता।
दोस्तों पहला क्या दिया हुआ है कि कपूर के टुकड़े का पानी के ऊपर नाचना। दोस्तों यदि आप पानी की सतह के ऊपर कपूर के टुकड़े चालते हैं तो दोस्तों ये इसके ऊपर नाचने लग जाते हैं, यानी उछलने लग जाते हैं। तो दोस्तों इसका जो रीज़न होता है वो पृष्ठ तनाव ही होता है, यानी दोस्तों यह पृष्ठ तनाव के कारण है। तो दोस्तों ये हमारा राइट हो जाएगा। दूसरा क्या है कि छोटी बूंद यानी छोटी पारे की बूंद का स्वयं गोलाकार होना, यानी दोस्तों हमारी जो पारे की बूंद है उसका दोस्तों जो गोलाकार होना है वो किस कारण होता है दोस्तों ये भी अपन जानते हैं पृष्ठ तनाव के कारण होता है। और सी वाले ऑप्शन में क्या दिया हुआ है कि किसी चम्मच से घुमाए हुए द्रव्य में उत्पन्न भंवर रूपी गति का कुछ समय बाद यानी स्थिर हो जाना। दोस्तों यदि अपन कोई भी यानी पानी है यानी या द्रव्य है उसको दोस्तों यदि चप्पन यानी चम्मच से इसको घुमाते हैं तो दोस्तों इसके अंदर भंवर रूपी धाराएं उत्पन्न हो जाती हैं, यह कुछ समय बाद दोस्तों रुक जाती हैं। दोस्तों इसका कारण होता है दोस्तों वह पृष्ठ तनाव नहीं है, इसका कारण दोस्तों हमारे जो इसकी जो श्यानता होती है यानी दोस्तों इसका जो गाढ़ापन है वह है, यानी दोस्तों इसके कारण यह थोड़ी देर में स्थिर हो जाती है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। यानी दोस्तों यानी किसी चम्मच के कारण दोस्तों यदि अपन किसी द्रव्य को घुमाते हैं और वह कुछ समय बाद रुक जाता है तो दोस्तों वो होता है श्यानता के कारण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। यानी तीसरा जो एग्जाम्पल है दोस्तों वह पृष्ठ तनाव से संबंधित नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और बल्कि दोस्तों डी वाला ऑप्शन है वो भी हमारा पृष्ठ तनाव से संबंधित है, क्योंकि दोस्तों हमारा जो पारा होता है वो कांच को गीला नहीं करता, क्योंकि दोस्तों हमारा जो पारा एवं कांच है उसका जो आसंजक बल का मान होता है वो कम होता है, इसी के कारण दोस्तों इसको गीला नहीं कर पाता। तो दोस्तों हम जानते हैं सासंजक बल एवं आसंजक बल होते हैं, ये भी पृष्ठ तनाव के, के अंदर ही होते हैं। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का फाइनली राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। अब देखते हैं आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। सत्तरवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि कांच की केस नली में द्रव्य के पृष्ठ की आकृति निर्भर करती है। दोस्तों आपको क्या दिया हुआ कि यदि कोई कांच की नली है उसके अंदर दोस्तों आप किसी लिक्विड को भरते हैं तो दोस्तों यानी आपको तीन आकृति बनती हैं। दोस्तों पहली आकृति ये बनती है, दूसरी आकृति दोस्तों इस प्रकार से होती है और तीसरी आकृति ये होती है। दोस्तों ये आकृति होती है किस बात पर निर्भर करती है, यानी दोस्तों हमारा जो ये हमारा जो पात्र का जो पदार्थ होता है वो दूसरा दोस्तों लिक्विड होता है, इन दोनों के मध्य दोस्तों एक तो आसंजक बल लगेगा और दोस्तों जो द्रव्य का संजक सहसंजक बल होता है, इस दोनों के मान में दोस्तों जो डिफरेंट होता है उसी डिफरेंट पर ही निर्भर करता है कि इसकी आकृति कैसी होगी। दोस्तों यदि हमारा जो सहसंजक बल का मान अधिक होता है तो दोस्तों आकृति ये बनेगी, क्योंकि दोस्तों हमारा इसका और इसका आसंजक बल कम हो जाएगा, तो यानी दोस्तों ये इसको प्रतिकर्षित करेगा। यानी दोस्तों यदि द्रव्य यहाँ पर है तो यहाँ पर भी दोस्तों इसको यह क्या करेगा, यानी कि इसको गिला नहीं करेगा, यानी दोस्तों इसको दूर करेगा, तो इस प्रकार से आकृति बन जाएगी। यदि दोस्तों हमारा आसंजक बल का मान अधिक होता है सहसंजक बल से, यानी दोस्तों इसके और इसके मध्य में आकर्षण अधिक है, तो दोस्तों यानी यदि द्रव यहाँ तक भरा हुआ है तो भी दोस्तों इसको आकर्षित करेगा, यानी ऊपर तक इसके चिपका रहेगा, तो इस प्रकार से इसकी आकृति इस प्रकार से बन जाएगी। दोस्तों यदि इन दोनों का फोर्स का मान यदि समान होता है, यानी सहसंजक एवं आसंजक दोनों का मान बराबर होता है, दोस्तों हमारी आकृति ये होगी। तो इस प्रकार से दोस्तों हमारा जो केश नली के अंदर द्रव के पृष्ठ की आकृति होती है वो किस पर निर्भर करती है? सहसंजक तथा आपेक्षिक बलों के जो आपेक्षिक मान होते हैं, यानी दोस्तों इन दोनों के मान में जो अंतर होता है उस पर निर्भर करता है। यदि सहसंजक बल का मान अधिक होगा तो दोस्तों हमारी आकृति किस प्रकार से होगी? इस प्रकार से होगी, यानी सहसंजक बल का मान अधिक है, यानी दोस्तों इसके मध्य इसके मध्य प्रतिकर्षण होगा, यानी कि यह इसको यहाँ से दूर हटा देगा, यानी कि जो लिक्विड है ये अंदर की तरफ आ जाएगा। यदि आसंजक बल का मान अधिक है तो दोस्तों हमारा इस प्रकार से होगा। यदि दोनों का मान हमारा इक्वल है तो आकृति इस प्रकार से होगी, यानी केश नली के अंदर जो द्रव की आकृति निर्भर करती है सहसंजक एवं आसंजक बलों के आपेक्षिक मान पर। तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। अब आपके लिए अठारहवां क्वेश्चन है। अठारहवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि पृष्ठीय तनाव का गुण पाया जाता है। दोस्तों आपको बताना है कि जो हमारा पृष्ठ तनाव का गुण पाया जाता है यानी Surface Tension पाई जाती है वो किसके अंदर पाई जाती है। तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। याद रखना दोस्तों हमारी जो Surface Tension होती है वो केवल लिक्विड के अंदर ही पाई जाती है, बल्कि गैस एवं सॉलिड के अंदर यह नहीं पाई जाती। तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। अब देखते हैं आपके लिए उन्नीसवां क्वेश्चन है। उन्नीसवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि द्रव्य का पृष्ठ तनाव क्षेत्रफल के साथ बढ़ता है, क्षेत्रफल के साथ घटता है, ताप के साथ बढ़ता है या ताप के साथ घटता है। दोस्तों आपको बताना है कि जो हमारा Surface Tension का मान होता है वो क्षेत्रफल पर निर्भर करता है या ताप पर निर्भर करता है, वो करता है तो किस प्रकार से करता है। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, यानी यदि अपन किसी लिक्विड का टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो इनका जो पृष्ठ तनाव होता है दोस्तों वो भी घट जाता है, क्योंकि दोस्तों पृष्ठ तनाव के कारण क्या होता है कि दो अणुओं के मध्य जो सहसंजक बल होता है उसका मान क्या हो जाता है, कम हो जाता है, और सहसंजक बल का मान घटने के कारण इसका पृष्ठ तनाव भी घट जाता है। तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। अब आपके लिए बीसवां क्वेश्चन है। ट्वेंटी क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि जल में नमक घोलने पर जल का पृष्ठ तनाव बढ़ जाएगा, कम हो जाएगा, अपरिवर्तित रहेगा या उपरोक्त में से कोई नहीं। दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको क्या बताना है, यदि दोस्तों जल के अंदर अपन नमक मिला देते हैं तो आपको बताना है कि इस जल का जो पृष्ठ तनाव होगा वो किस प्रकार से चेंज होगा। दोस्तों याद रखना कोई भी लिक्विड के अंदर यदि अपन पूर्ण रूप से घुलनशील पदार्थ मिलाते हैं दोस्तों इसका पृष्ठ तनाव बढ़ जाता है। यदि अघुलनशील पदार्थ मिलाते हैं तो दोस्तों पृष्ठ तनाव का मान कम हो जाता है। यानी दोस्तों यदि अपन जल के अंदर नमक मिलाएंगे, दोस्तों अपन जानते हैं नमक होता है वो जल के अंदर पूर्ण रूप से घुल जाता है, तो इसके कारण दोस्तों यही इसके पृष्ठ तनाव को बढ़ा देगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। यदि दोस्तों जल के अंदर अपन साबुन मिलाते हैं तो दोस्तों हमारे जो साबुन के कण होते हैं वो जल के अंदर पूर्ण रूप से नहीं घुलते, यानी कि दोस्तों यह पूर्ण रूप से घुलनशील नहीं है, तो इसके कारण दोस्तों यह साबुन क्या होता है इसके पृष्ठ तनाव को कम कर देता है, बल्कि नमक होता है इसके अंदर पूर्ण रूप से घुलनशील होता है। तो यदि जल के अंदर अपन नमक घोलेंगे तो वह इसके पृष्ठ तनाव को बढ़ा देगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब आपके लिए इक्कीसवां क्वेश्चन है। इक्कीसवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि एक बर्तन में कोई द्रव्य भरा हुआ है, ठोस द्रव्य आसंजक बल द्रव्य के संजक बल की तुलना में बहुत कम है, तो ठोस के समीप द्रव्य की सतह का आकार होगा। दोस्तों आपको क्या दिया हुआ है कि कोई एक बर्तन में द्रव्य भरा हुआ है, दोस्तों क्या दिया हुआ है कि ठोस द्रव्य का जो आसंजक बल है, यानी दोस्तों इस ठोस के और इस द्रव्य का जो आसंजक बल है वह दोस्तों सहसंजक बल की तुलना में कम है। यानी दोस्तों इसका और इसके मध्य जो आकर्षण बल है वो इसके सहसंजक बल यानी इसके अणु के मध्य असंजक बल से कम है। दोस्तों आपको बतानी है कि ठोस के समीप द्रव का आकार कैसा होगा। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि यानी कि दोस्तों इन दोनों का फोर्स कम है, यानी दोस्तों इसके मध्य प्रतिकर्षित करेगा। यानी दोस्तों यदि दल जल यहाँ तक भरा हुआ है दोस्तों यहाँ पर भी दोस्तों इसको प्रतिकर्षित करेगा, यानी कि इस द्रव को दूर उठाने की कोशिश करेगा, तो इसकी जो आकृति बनेगी वो इस प्रकार से बनेगी। यानी दोस्तों सहसंजक बल का मान अधिक होता है तो यानी कि दोस्तों इस प्रकार से जाएगा और इसका यानी कि असंजक बल का मान कम है तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। यानी दोस्तों हमारी जो आकृति कैसी हो गई, उत्तलाकार हो गई। यानी दोस्तों यदि आसंजक बल का मान कम होता है सहसंजक बल से तो दोस्तों हमारी जो आकृति होती है ठोस के समीप द्रव की वो कैसी होती है, उत्तलाकार होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी हो जाएगी कॉन्वेक्स हो जाएगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब आपके लिए बाईसवां क्वेश्चन है। बाईसवें क्वेश्चन में क्या है कि निम्न में से किस ताप पर जल के पृष्ठ तनाव का मान न्यूनतम होता है। दोस्तों आपको बताना है कि दोस्तों आपको चार टेम्परेचर दिए हुए हैं, इनमें से बताना है कि किस टेम्परेचर पर जल का पृष्ठ तनाव न्यूनतम होगा। दोस्तों हम जानते हैं टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो हमारा Surface Tension का मान कम होता जाता है। तो दोस्तों यदि यहाँ पर सर्वाधिक टेम्परेचर है पिचहत्तर डिग्री सेल्सियस है, तो दोस्तों यानी सर्वाधिक टेम्परेचर पर जो Surface Tension होगी वो सबसे कम हो जाएगी, यानी सबसे अधिक टेम्परेचर है पच्चीस, तो यहाँ पर पृष्ठ तनाव भी सबसे कम यहीं पर होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। यानी यानी टेम्परेचर जितना अधिक होगा उतना ही कम हमारा पृष्ठ तनाव होगा। तो यहाँ पर टेम्परेचर सबसे अधिक कितना है, पिचहत्तर है, तो इसी पर दोस्तों हमारा जो पृष्ठ तनाव हो जाएगा वो न्यूनतम हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। अब देखते हैं आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। तेईसवें क्वेश्चन में क्या है कि यदि कांच की छड़ को पारे में डुबोकर बाहर निकालते हैं तो छड़ से नहीं चिपकती है, क्योंकि स्पर्श कोण न्यूनतम होता है, सहसंजक बल अधिक होता है, आसंजक बल अधिक होता है या पारे का घनत्व अधिक होता है। दोस्तों आपको याद रखना है कि यदि कोई पारा है दोस्तों इसके अंदर यदि अपने कांच की छड़ को डुबोकर बाहर निकलते हैं तो इसको यह गिला नहीं करती, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो सहसंजक बल है उसका मान अधिक है। यानी दोस्तों हमारा जो या तो पारा मान लेते हैं, यानी दोस्तों इनका जो आसंजक बल का मान है वह सहसंजक बल से अधिक है, यानी कम है, सॉरी दोस्तों, यानी सहसंजक बल का मान अधिक होगा तो हमारा दोस्तों जो पारा होगा वह कांच की छड़ को क्या नहीं करेगा, गिल्ला नहीं करेगा, उसको नहीं पकड़ेगा, इसके नहीं चिपकेगा। यदि दोस्तों यहाँ पर आसंजक बल का मान अधिक होता तब यानी दोस्तों यह इसको गिल्ला कर देता। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी यहाँ पर दोस्तों सहसंजक बल होता है उसका मान अधिक होता है। दोस्तों अगले हमारा जो वीडियो होगा उसके अंदर अपन पढ़ेंगे स्पर्श कोण के बारे में। तो दोस्तों आपका ये हमारा जो ऑप्शन है इसके बारे में दोस्तों आपको कोई डाउट नहीं रहेगा। दोस्तों अगले वीडियो में बताऊंगा कि आपका स्पर्श कोण कैसा होता है और इस पर दोस्तों पृष्ठ तनाव किस प्रकार से निर्भर करता है, तो ये अपन करेंगे अगले वीडियो में। अब देखते हैं आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन। चौबीसवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि पारा कांच, लकड़ी अथवा लोहे पर नहीं चिपकता है क्योंकि सहसंजक बल आसंजक बल से कम होता है, सहसंजक बल आसंजक बल से अधिक होता है, स्पर्श कोण नब्बे से कम होता है या सहसंजक बल आसंजक बल से के बराबर होता है। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी दोस्तों हमारा जो सहसंजक बल होता है वो आसंजक बल से अधिक होता है। तभी दोस्तों हमारा जो पारा होता है वह कांच एवं लकड़ी तथा लोहे पर नहीं चिपकता है, क्योंकि जो पारे का दोस्तों जो सहसंजक बल होता है वो आसंजक बल से अधिक हो जाएगा। यानी कि दोस्तों पारे के अणु के मध्य यदि अधिक आकर्षण बल है तो यह किसी अन्य छड़ के ऊपर नहीं चिपकेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। और दोस्तों हमारा जो स्पर्श कोण है इसके बारे में मैंने बता दिया, अगले टॉपिक में अगले वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों आपका सी वाला भी यानी बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कहाँ पर ये होगा या कहाँ पर ये नहीं होगा। तो दोस्तों अब तक तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं आपके लिए आज का अंतिम क्वेश्चन है, इसमें क्या दिया हुआ है कि यदि पानी की बूंद को तेल की सतह पर छोड़ दिया जाए तो दोस्तों आपको बताना है कि हमारा कोई तेल की सतह है उस पर यदि पानी की बूंद को अपन डाल देंगे यानी उस पर छोड़ देंगे तो यह तेल के साथ मिल जाएगी, फिल्म के रूप में फैल जाएगी, विकृत हो जाएगी या गोलाकार बनी रहेगी। दोस्तों इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, यानी कि मैंने आपको बताया था कि जब दोस्तों यदि पानी को तेल की सतह पर छोड़ते हैं तो दोस्तों यह गोलाकार बनी होगी, क्योंकि दोस्तों हमारा जो पानी का पृष्ठ तनाव होता है वो तेल के पृष्ठ तनाव से अधिक होता है, इसी कारण यह गोलाकार बनी रहेगी। यदि दोस्तों अपन जल की सतह पर तेल की बूंद डालते तो यह पतली परत के रूप में फैल जाती है। यानी दोस्तों जिसका पृष्ठ तनाव अधिक होता है वह अपनी आकृति को बनाए रखता है और जिसका पृष्ठ तनाव कम होता है वह दोस्तों अपनी आकृति को खो देता है। यानी कि दोस्तों यदि अपन तेल की बूंद डालते हैं यानी कि इसका पृष्ठ तनाव कम होता है तो यह अपनी आकृति को खो देता है, यानी कि इस परत पर फैल जाता। लेकिन यहाँ पर पानी का पृष्ठ तनाव अधिक होता है, यदि इसको तेल की बूंद पर डालेंगे तो यह अपनी आकृति को गोलाकार ही बनाए रखेगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। दोस्तों इसी क्वेश्चन के साथ हमारा आज का वीडियो कंप्लीट होता है। दोस्तों आज के ये 25 क्वेश्चन आपको कैसे लगे आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों ये क्वेश्चन आपको वास्तव में हेल्पफुल लगते हैं तो दोस्तों आप इस वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को दोस्तों ज़्यादा से शेयर करें, जिससे कि क्या होगा कि दोस्तों हमें भी मोटिव होता है, मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन और कलेक्शन करके दोस्तों आपके सामने लाते हैं। तो दोस्तों आप हमारे पूरी हेल्प कीजिए दोस्तों, हम भी आपके एग्जाम तक ऐसे ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन लाएंगे। तब तक दोस्तों जय हिंद, हम आपको मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।